सही करने की हिम्मत वो लोग रखते हैं जो कि गलत करने से नहीं डरते। हमारे Maths में भी कुछ इस तरह से है, जब तक आप बहुत ज्यादा क्वेश्चन को नहीं ट्राई करते, उनके अंदर कुछ क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक नहीं करते, तब तक आपको सही क्वेश्चन होने का जो एंजॉयमेंट है वो नहीं मिलता है। तो इसलिए हमें हमारी प्रैक्टिस को बरकरार रखना है। तो वापस अब बैक टू टॉपिक पे आते हैं। हमारा जो टॉपिक चला था परम्यूटेशन और कम्यूटेशन, उनके ऊपर वापस आते हैं। और देखिए लास्ट वाले वीडियो के अंदर हमने बात की थी फैक्टोरियल के बारे में कि फैक्टोरियल क्या होता है और उसे किस तरह से दिखाते हैं। आज हम बात करेंगे परम्यूटेशन के बारे में कि Permutations क्या होता है और इसका जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, उसे कैसे देखते हैं, इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। फिलहाल मैं आपको एक चीज बताऊंगा कि परम्यूटेशन क्या होता है। देखिए परम्यूटेशन चैप्टर वैसे स्टार्ट हो चुका है और हमारे चैप्टर का नाम भी आपके पास permutation and combination है। तो मैं परम्यूटेशन की बात करूं तो परम्यूटेशन होता है आपके पास किसी भी चीजों का अरेंजमेंट, जो कि हम शुरू से सुनते आए हैं कि आपके पास कोई चीजें हैं उनको मुझे अरेंजमेंट करना है, तो आप क्या करते हैं, परम्यूटेशन का यूज करते हैं। Then combination की बात करें तो कॉम्बिनेशन क्या है कि आप में से, मतलब आपने जो चीजें ली हैं, जैसे मैं आपको बोलता हूं दस चीजें हैं, उन दस चीजों में से आप क्या करें, केवल तीन चीजें सेलेक्ट करके उनके कॉम्बिनेशन बनाएं, तो वो हमारे पास आता है कॉम्बिनेशन का पार्ट। तो बेसिकली चैप्टर हमारा परम्यूटेशन चल रहा है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, Combinations बनाते हैं, अलग-अलग चीजें बनाते हैं, उनको अरेंजमेंट करते हैं। तो आज हम क्या करेंगे, इस परम्यूटेशन का फॉर्मूला देखेंगे कि परम्यूटेशन का फॉर्मूला क्या होता है, आप अरेंजमेंट कैसे करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी चीजें बताऊंगा कि आपके पास परम्यूटेशन होता क्या है, और फिर उसके बाद इस फॉर्मूले के ऊपर भी आएंगे कि ये जो nPr है, ये nPr है क्या और इस फॉर्मूले को कैसे याद रखना है। तो फिलहाल देखिए यहां पर मैं बात करूं कुछ इस तरह से कि आपके पास देखिए, आपके पास तीन बॉयज हैं, जस्ट लाइक मैं बात कर रहा हूं, एक आर नाम से है, एक एम नाम से है, एक एन नाम से है, एक पी नाम से है, ठीक है। तो ये आपके पास क्या है, चार आपके पास अलग-अलग पर्सन है। मैं बोलता हूं इन चार अलग-अलग पर्सन को लेना है और इन चार अलग-अलग पर्सन को लेके आपको क्या करना है, इनको अरेंजमेंट करना है। अरेंजमेंट करने का मतलब क्या है, मैंने इनके सामने कुछ चेयर्स रखी है कुछ इस तरह से। अब मैं बोलता हूं कि इन चारों मेंबर्स को लेके इन चार टेबल्स या चार चेयर्स के ऊपर आप क्या करें, यहां पर अरेंजमेंट कराएं, बैठा दें इनको। तो आप क्या करते हैं, बिल्कुल बैठा देंगे सर। पहले आप क्या करते हैं, फर्स्ट रो पे फर्स्ट आर को बैठा देते हैं, ये लीजिए आर को बैठा दिया। Then उसके बाद आपके पास क्या करते हैं, एम को बैठाते हैं, then N को बैठाते हैं, then P को बैठाते हैं। क्लियर। फिर क्या करते हैं, फिर इसको वापस चेंजेस करते हैं। चेंजेस करने पे बात क्या करते हैं, यहां पे एम को बैठाते हैं, फिर आपको आर बैठाते हैं, फिर आप यहां पे एन लाएंगे, then P लेके आएंगे। तो आपके पास जो चार पर्सन थे उनको चार सीटिंग करवानी थी, तो आपने यहां पे क्या किए, डिफरेंट डिफरेंट आपके पास यहां पे अरेंजमेंट बनाए। अरेंजमेंट करने का मतलब क्या है, इनको अलग-अलग तरीके से आपने इनको क्या किया, पोजीशन पे सेट किया है। ये जो तरीका होता है, ये जो जिस प्रोसेस को हम देख रहे हैं, यही हमारे पास क्या होता है, परम्यूटेशन होता है।
अब देखिए परम्यूटेशन के अंदर भी हम बात करें तो परम्यूटेशन के अंदर रिपीटेशन भी अलाउ होता है और आप विदाउट रिपीटेशन भी देख सकते हैं। रिपीटेशन अलाउ होने का मतलब यहां पर है कि जैसे मैं इस पोजीशन के अंदर यहां पे बात करूं, इसके ऊपर काम नहीं करेगा वो रिपीटेशन अलाउ। जस्ट लाइक मैं किसी एक चीज को ले रहा हूं और उसी चीज को बार बार रिपीट करता हुआ जा रहा हूं। जैसे कि मैंने बोला इनमें से आपको क्या करना है, दो चीजों को चूज करना, मतलब दो पर्सन को चूज करना है और दो पर्सन को चूज करके, दो पर्सन को चूज करके आपको क्या करना है, इन दो सीट्स पे आपको बैठाना है। अब दो सीट पे बैठाना है और मैं आपसे बोलता हूं कि आप रिपीटेशन नहीं करेंगे। रिपीटेशन करने का मतलब क्या है, आर जो है, जैसे मैं मान करता हूं ये जो आर है, इस आर को आपको क्या करना है, एक बार ही लेना है। आप इसको दो बार नहीं ले सकते, तीन बार नहीं ले सकते, तो फिर आप उस तरह से कॉम्बिनेशन बनाइए। तो आप क्या करते हैं, आर का एम के साथ पहले कॉम्बिनेशन बनाते हैं और इसके ऊपर अरेंजमेंट करते हैं। फिर क्या करते हैं, आपने बोला कि आर और एम नहीं आ सकता तो एम और पी तो आ सकता है आपके पास, इन दोनों का लेके अरेंजमेंट आप बना सकते हैं। क्लियर? तो ये दो आपके पास पेयर बन सकते हैं। इस तरह से आप यहां पे कर सकते हैं। इसके अंदर रिपीटेशन नहीं हो रहा है किसी भी एक पर्सन का, तो इस तरह से भी हम यहाँ पे कॉम्बिनेशन बना के इनका अरेंजमेंट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम बात करते हैं परम्यूटेशन के बारे में कि जो परम्यूटेशन है, इस परम्यूटेशन के अंदर आपके पास दो चीजें होती है। अब दो चीजें क्या होती है, देखिए मैं बात करूं यहां पर, देखिए दो चीजें आपके पास होती है, एक तो होती है लाइक चीजें और एक होती है आपके पास डिफरेंट चीजें। व्हाट इज द लाइक चीजें और डिफरेंट चीजें? देखिए लाइक चीजें का बात करूं यहां पर, जस्ट लाइक ये मेरे पास एक पेन है, इस पेन की बात करूं और मार्केट में जाके भी मैं इस तरह के टेन पेन और लेके आता हूं जिसके आपकी प्रॉपर्टीज सब क्या है, सेम है। वो सारी चीजें क्या होती है, लाइक चीजें होती है। जस्ट लाइक मैं बात करूं यहां पर कि आपके पास कुछ एप्पल हैं, ये आपके पास एक एप्पल हो गया यहां पर, ये आपके पास एक और एप्पल हो गया, एक और एप्पल हो गया, ये सारे एप्पल्स एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, जस्ट लाइक आपके पास एक तरह दिखाई दे रहे हैं। तो ये आपके पास क्या हो गई, एक लाइक चीज हो गई। दूसरी तरफ आते हैं, मैंने एक एप्पल ली, जस्ट ये मैंने एक एप्पल ली, फिर यहाँ पर एक मैंने बनाना ले लिया कुछ इस तरह से, और आप कुछ ग्रेप्स ले सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपके पास क्या है, डिफरेंट चीजें। तो कॉम्बिनेशन जो आप बना रहे हैं, मतलब इनमें से जो चीजें लेके आप कॉम्बिनेशन जो बना रहे हैं, वो कॉम्बिनेशन बनाते वक्त भी आपको ध्यान रखना पड़ता है कि आप लाइक चीजों का बना रहे हैं, अनलाइक चीजों का बना रहे हैं, मतलब आप डिफरेंट चीजों का बना रहे हैं। तो जब आप डिफरेंट चीजों का बनाते हैं तब आपके पास यहां पर परम्यूटेशन आपका चलता है। तो उस समय क्या होता है, जस्ट लाइक मैं इनमें से बोलूं कि आप इनमें से यहां पर अरेंजमेंट कीजिए, आपको क्या करना है, इन थ्री बकेट्स के अंदर आपको यहां पे रखना है। तो आप क्या करते हैं, पहले इसको लेके आते हैं, देन इसको लेके आते हैं, फिर इसको लेके आते हैं, इस तरह से अरेंजमेंट करते हैं। यदि मैं लाइक चीजों को रखूं तो लाइक चीजों को रखने का तो किसी भी तरीके से हो सकता है। जस्ट लाइक तीनों चीजें एक जैसी है, तीनों चीजें एक जैसी है, तो आप चाहें एप्पल यहां रखें, एप्पल यहां रखें, एप्पल यहां रखें, तो वो भी अलाउ है। तो ये सारी जो चीजें होती है, मतलब लाइक चीजें और अनलाइक चीजों के अंदर आप परम्यूटेशन कैसे लगा सकते हैं, वो सारी चीजें हम यहां पर देखने वाले हैं। तो आई थिंक ओवरऑल आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्या करने वाले हैं। अब देखिए यहां पे हमारे पास ये जो N P, N P R है, ये जो nPr का फॉर्मूला है, इस nPr के फॉर्मूले को जरा देखते हैं। क्या फॉर्मूला है यहां पर nPr, ये क्या लिखा हुआ है भाई? ये लिखा हुआ है आपके पास factorial n divided by factorial n minus r लिखा हुआ है आपके पास। अब ये क्या है फैक्टोरियल n और फैक्टोरियल n माइनस r, इसको भी समझेंगे और उसके फिजिकल मीनिंग भी समझने वाले हैं। फैक्टोरियल n का मतलब बताइए, जस्ट मैं आपको लास्ट वाले लेक्चर्स के अंदर फैक्टोरियल n का मतलब मैंने आपको बताया था कि फैक्टोरियल n क्या होता है। तो फैक्टोरियल n का मतलब होता है आपके पास इस तरह से लिख सकते हैं n, फिर लिखेंगे n माइनस वन, फिर लिखेंगे n माइनस टू, फिर लिखेंगे n minus three and and so on करते करते आप कहां तक चले जाएंगे, यहां पर वन तक चले जाएंगे। क्लियर? इस तरह से आपके पास होने वाला है। और नेक्स्ट बात करते हैं, फैक्टोरियल n का मतलब हो गया n minus one, n minus two, ऐसे करते करते आपके पास n वन तक चला गया है। और फैक्टोरियल n माइनस आर का मतलब क्या होता है? Factorial r n minus r का मतलब होता है यहां पर कि n माइनस आर, फिर उसके बाद क्या आएगा यहां पर n minus r minus one, then आपके पास फिर क्या आएगा यहां पर n minus r minus two and and so on करते करते ये भी क्या होगा वन तक चला जाएगा। क्लियर? अब ये जो फॉर्मूला है वो कुछ इस तरह से आपको दिया गया। ये फॉर्मूला का फिजिकल सीक्वेंस क्या है? जैसे देखिए हमने पिछली बार पढ़ा था कि आपके जो परम्यूटेशन होता है वो परम्यूटेशन क्या होता है आपके पास यहां पर होता है one into two into three into four into and and so on करते करते आपने क्या किया यहां पर एन माइनस आर, उसके बाद क्या आया था आपके पास प्लस वन तक आपके पास आ गया था, राइट। यही हमने पढ़ा था लास्ट वाले लेक्चर्स के अंदर हमने पढ़ा था। फिर आपके पास जो होता है आपका जो परम्यूटेशन का यहाँ पर सिंबल होता है वो कुछ आप इस तरह से रख सकते हैं। क्या होता है ये? ये होता है आपके पास कि आपके पास कुछ चीज है उनको यहां पर क्या कर सकते हैं, किस तरह से अरेंजमेंट कर सकते हैं। ये फॉर्मूला ही आपके पास क्या करता है, इस तरह से रिप्रेजेंट करता है। मतलब क्या हुआ, आप n वैल्यू में से क्या कर रहे हैं, आप यहां पर n वैल्यू में से आप r वैल्यू को चूज करके उनका अरेंजमेंट बना रहे हैं, उसे हम बोलते हैं nPr। उसे हम क्या बोलते हैं, nPr। और ये nPr का formula factorial n upon factorial n minus वाला होता है। ये फॉर्मूला आपके पास इसमें से ही आने वाला है। ये फॉर्मूला क्या होने वाला है, इसी में से आने वाला है। कैसे आने वाला है, देखिए यदि मैं बात करूं यहां पर तो ये कैसा आएगा, n, n minus one, n minus two, n minus three, n minus three, n minus four, ऐसे चलता रहेगा चलता रहेगा। और इसके बीच में कहीं ना कहीं आपके पास एन माइनस आर आपके पास मिलने वाला है, प्लस वन मिलने वाला है, प्लस वन भी मिलने वाला है, और इसके अंदर एन माइनस आर और यहां पे भी मिलने वाला है, और आर माइनस वन, और ये बहुत सारी चीजें मिलने वाली है, राइट। देखिए नीचे भी आपके पास वही चीजें हैं, ऊपर भी यहां से आगे वही चीजें हैं। तो मैं फिलहाल क्या कर सकता हूं, मैं फिलहाल इन सारी चीजों को इन सारी चीजों से कैंसिल कर सकता हूं। तो पीछे आपके पास जो बचेगा वो क्या बचेगा, n multiply n minus one then multiply n minus two n and so on करते करते आप चलते जाएंगे यहां पर। तो आपके पास क्या बनेगा यहां पर, n minus r plus one, ये आपके पास बनने वाला है। क्लियर? तो कुछ इस तरह से आपको यहां पर देखा जाएगा। तो फिलहाल देखिए बात करें तो फैक्टोरियल, अ, nPr का मतलब हमने देखा यहां पर कि क्या होगा, n, n minus one, n minus two, n so on करते हुए n minus r plus one तक आपके पास आएगा। क्लियर? तो ये कुछ इस तरह से आप यहां पर देख सकते हैं परम्यूटेशन के फॉर्मूले को, nPr के मतलब को। अब जरा देखिए nPr का मतलब मैं आपको फिर से बता दूं कि जैसे क्या होता है कि हमारे पास जैसे मान लीजिए आपके पास ये तीन चीजें, ठीक है, ये आपके पास तीन चीजें हैं यहाँ पर। जैसे आपके पास मान लीजिए एक आपके पास एप्पल है, एक आपके पास बनाना है, एक आपके पास क्या है, ग्रेप्स है। मुझे इन तीन चीजों को तीन जगह पे अरेंजमेंट करना है। तो सबसे पहले देखिए इस वाली पोजीशन की बात करता हूं, इस वाले पोजीशन पे, इस वाली पोजीशन के ऊपर मुझे इन तीनों पे कौन चीजें रख सकते हैं, तीनों चीजें रख सकते हैं। तो इस पोजीशन पे रखने के तरीके कितने हो गए, तीन तरीके हो गए। या तो एप्पल आ सकता है, या बनाना आ सकता है, या ग्रेप्स आ सकता है, राइट। अब इन तीनों में से कुछ भी एक मैंने रख दिया तो पीछे अब आपके पास बचा सिर्फ कितनी बची, जैसे मैंने एप्पल हटा दिया तो पीछे आपके पास ये दो चीजें बचेगी। इन दो चीजों को अब मुझे इस वाली पोजीशन पे रखना है। तो इस वाली पोजीशन पे रखने के अब कितने तरीके हो गए आपके पास, यहां पर टू तरीके हो गए। फिर इस वाली पोजीशन के ऊपर रखने के कितने तरीके हो गए आपके पास, यहां पर, यहां पे इस वाली पोजीशन पे रखने के वन तरीके हो गए। क्लियर? तो ये आपके पास क्या हुआ, यहां पे इसका अरेंजमेंट हो गया, राइट। अब यहां पे ये जो nPr है, इस nPr का मतलब जरा समझते हैं। ये तो आपके पास हो गया आपके पास अरेंजमेंट, ये क्या था आपके पास, अरेंजमेंट। अब अरेंजमेंट के अलावा अब मैं बात करूंगा यहां पे कि मुझे क्या करना है, इन तीन में से दो को लेके आपको अरेंज करना है, तीन में से दो को लेके अरेंजमेंट करना है। तो पहला तो तरीका है मैं nPr का फॉर्मूला अप्लाई करूं, राइट। जैसे यहां पर हमारे पास क्या है, nPr, nPr का मतलब क्या है, n आपके पास चीजों में से r चीजों को सेलेक्ट करके आपके पास क्या करना है, उनका कॉम्बिनेशन आपको बनाना है। सेकंड, यस, ये चीज है, जैसे मैंने बोला कि आपके पास क्या है, एक एप्पल है, एक बनाना है और एक क्या है, ग्रेप्स है। तो इनमें से आपको दो चीजों को लेकर इसमें अरेंजमेंट बनाना है। तो पहले मैं फॉर्मूले से जाता हूं, पहले क्या करता हूं, फॉर्मूले से जाता हूं। तीन चीजें हैं मेरे पास, उनमें से मुझे दो को चूज करके आपको अरेंजमेंट करना है। तो अरेंजमेंट कितनी तरीके से हो सकता है, तो आप लिखेंगे factorial three upon, yes formula क्या है, n factorial n factorial n minus r, n minus r का मतलब क्या हो गया, three minus two, factorial three का मतलब क्या हो गया, three into two into one divided by three minus two कितने करेंगे, तो यहां पर आपके पास कितना होगा, यहां पर ये हो जाएगा three minus two is equal to one हो गया, इसका मतलब वन आपके पास हो गया। डिवाइड करेंगे तो कितना आ रहा है यहाँ पर, थ्री टू सिक्स, मतलब आप यहाँ पर सिक्स केसेस के ऊपर आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अरेंजमेंट कर सकते हैं। चलिए ट्राई करते हैं। ट्राई कैसे करेंगे यहाँ पर, जस्ट लाइक मैं इस बॉक्स के ऊपर ही बात करूंगा। यहाँ पर मुझे इनमें से जमाना है। पहले मैंने क्या किया, ए और बी को लेके आया, ए और बी लाया, जस्ट ए एंड बी यहां पे रख दिया।
क्लियर? इसको उल्टा सीधा भी तो रख सकता हूं, तो मैंने यहां पे रखा इसको बी और ए बना दिया। क्लियर? ये ए और बी चला गया। देन अब आपके पास क्या बचेगा यहां पर, मैं इन दोनों का कॉम्बिनेशन लेके आता हूं। इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपके पास क्या आया यहाँ पर, बनाना और ये हो गया ग्रेप्स। देन नेक्स्ट अब मैं यहाँ पे चलता हूं, तो चलने के बाद यहाँ पर जी और बी आपके पास आएगा, राइट। फिर चले नेक्स्ट यहाँ पर, तो इन दोनों का देखो यहाँ पर मैं कॉम्बिनेशन की बात करूंगा, तो कॉम्बिनेशन के अंदर मैंने यहाँ पे क्या देखा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन देखा, इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन देखा। अब मुझे क्या करना है, इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन तो देखना पड़ेगा ना, तो मैं इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन अब देख लेता हूं। तो जस्ट uh, मैं यहाँ पे देखूं, ये मैंने इनका कॉम्बिनेशन बना दिया यहाँ पर। तो कॉम्बिनेशन के अंदर जैसे मैंने ए और जी लिया, ये लिया मैंने ए और जी और जी और ए ले लिया, राइट। यही कॉम्बिनेशन बनेंगे, इसके अलावा अब आप कॉम्बिनेशन बचा ही नहीं है आपके पास। चलिए टोटल नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन की काउंटिंग करते हैं कितनी हो रही है। तो देखिए वन आपके पास आया, two three four five and six. Total number of combination अब आपके पास कितने आ चुके हैं यहाँ पर, सिक्स कॉम्बिनेशन आ चुके हैं। और हमने फॉर्मूले की हेल्प से भी निकाला तो कितना आया यहाँ पर, सिक्स आया। इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास एन डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज है, एन डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं। उन एन डिफरेंट डिफरेंट चीजों में से मुझे क्या करना है, कुछ चीजों को पिक करना है। कुछ चीजें मतलब क्या है यहाँ पर, इन आर चीजों को मुझे क्या करना है, पिक करना है। और पिक करने के बाद मुझे क्या करना है, उनके कॉम्बिनेशन बनाने हैं कि किस किस तरीके से हम उसे अरेंजमेंट कर सकते हैं, मतलब अरेंज कर सकते हैं, किस तरीके से रख सकते हैं। तो उसको निकालने का तरीका हमारे पास क्या होता है, nPr होता है। ये जो फॉर्मूला है वो nPr है, राइट। तो nPr का फॉर्मूला आई थिंक क्लियर हो चुका होगा। अब ये अपने दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि जब हम प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे तो प्रोबेबिलिटी में परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन का बहुत ज्यादा रोल है, क्योंकि वहां पे भी हम क्या करते हैं, हम केवल अजम्पशन लगाते हैं, चीजों को देखते हैं, चीजों को सोचते हैं कि ये ऐसा होगा, ये हो सका, लेकिन सोचने से पहले भी तो हमें उनके कॉम्बिनेशन को बनाना पड़ता है। जस्ट लाइक मैं बोलूं कि एक बैग के अंदर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट बॉल है, राइट, उनमें से आप इनमें से किसी तीन चीजों तीन बॉलों को निकालिए, जैसे एक ग्रीन हो गई, एक ब्लू हो गई, एक रेड हो गई, एक ग्रीन आपके पास यहाँ पर पर्पल कलर की हो गई। मैं बोलता हूँ इनमें से तीन बॉल को निकालिए, टू बॉल को निकालिए, तो आप कौन कौन सी दो बॉल निकालेंगे, कौन कौन सी तीन बॉल्स निकालेंगे, वो आपके ऊपर होता है। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, परम्यूटेशन का यूज करते हैं और कॉम्बिनेशन का यूज करते हैं। आई थिंक ओवरऑल आपको समझ में आ चुका होगा। अब देखिए इसकी कुछ थ्योरम्स है, उन थ्योरम्स को हम देख लेते हैं। तो देखिए थ्योरम नंबर टू को देखते हैं। जैसे लास्ट वाले वीडियो के अंदर हमने थ्योरम नंबर वन देखी थी, जहां पे आपके पास एन डिफरेंट थिंग्स हैं और आपके पास एन डिफरेंस वे है, एन और पी देखे थे, उन दोनों का कॉम मल्टीप्लाई करके आपके पास यहाँ पर आपके उसके कॉम्बिनेशन आते हैं, राइट। अब यहाँ पे इस थ्योरम को देखें तो क्या लिखा है यहाँ पर, the number of the permutation, permutation मतलब अरेंजमेंट, राइट। जहां पे भी आपको परम्यूटेशन वर्ड सुने, इसका मतलब क्या है, आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अरेंजमेंट कर रहे हैं उन चीजों का, right. The number of the permutation of n different object taken are at a time, at a time where repetition is allow, repetition is allow is n factor n की पावर आर हो जाता है। अब ये क्या है, क्या कह रहा है, ये बोल रहा है आपसे कि आपके पास एन अलग अलग चीजें हैं। एन आपके पास क्या है, अलग अलग चीजें, एन अलग अलग चीजें, मतलब मैं बात करूं यहां पर तो जैसे मान लेते हैं एक आपके पास बनाना हो गया, फिर से एक आपके पास एप्पल हो गया, एक आपके पास क्या हो गया, ग्रेप्स हो गया। ये एन क्या है, डिफरेंट डिफरेंट चीजें, एन डिफरेंट डिफरेंट चीजें आपके पास हैं। Object taken R, object taken R मतलब हम उनमें से क्या कर रहे हैं, आर चीजों को गेट कर रहे हैं। At a where repetition is allow, repetition आपके पास अलाउ होता है तो आप यहां पर क्या कर सकते हैं, आप जैसे जैसे ये आपके पास एन चीजें हैं और इसमें से मैं चाहता हूं कि केवल दो चीजों को लेकर यहां पे क्या करूं, उनके कॉम्बिनेशन बनाऊं जहां पे रिपीटेशन अलाउ होता है। तो मैं बेसिकली क्या कर सकता हूं, एन की पावर आर ले सकता हूं। एन की पावर आर का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर three to the power two लिख सकता हूं। अच्छा, three to the power three two का मतलब क्या हो गया, three into three, three into three कितना हो गया आपके पास यहाँ पर नाइन हो चुका है। यहाँ पर इस नाइन डिफरेंट वे को यहाँ पर प्रेजेंट कर सकता हूँ। अब ये नाइन डिफरेंट वे कैसे बनेंगे जरा इनको समझते हैं यहाँ पर। तो ये कुछ इस तरह से आप ले सकते हैं। जस्ट मैं यहाँ पे बात करूं कुछ इस तरह से कि आपके पास आ, ये तीन जगह है, आपके पास इन तीन जगह में से मुझे क्या करना है, दो चीजों को चूज करना है और फिर उसके बाद बनाना है यहाँ पर। तो मैं three to the power two करके यहाँ पर इसके बना सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पर, तो जैसे कि इस जगह पे मुझे फिल करना है, मतलब मैं क्या करना चाहता हूँ, इस जगह को मैं यहाँ पे फिल करना चाहता हूँ। ये इन तीन चीजें हैं, आप इन तीनों में में से दो चीजें आप चूज करना चाहते हैं और इसको फिल करना चाहते हैं, मतलब इस दो जगह पे आप यहाँ पे इन डेटा को रखना चाहते हैं। तो देखिए रखने के लिए आपके पास क्या करना पड़ेगा, मैंने बोला कि आपके पास रिपीटेशन अलाउ है, एक होता है रिपीटेशन अलाउ नहीं है, एक रिपीटेशन अलाउ है। इनको जरा देखते हैं, रिपीटेशन अलाउ है, रिपीटेशन अलाउ है, इसका मतलब क्या हुआ, मैं इस जगह पर, इस जगह को मैं क्या कर सकता हूं, तीन जगह तीन चीजों में से किस चीज को रख सकता हूं। तो मैंने तीनों में से क्या किया, इन तीनों में से तीन जगह पे रख दिया, राइट। फिर मेरे पास ये जगह आई, ये बोलेंगे कैसे रख सकते हैं, तो मैंने बोला कि एक मैंने रख दिया, दूसरा मैंने यहां पर रखना है। तो आप, आप बोलेंगे सर ये मैंने बनाना तो यहां पे रख दिया इस बकेट के अंदर, लेकिन इस बकेट के अंदर अब मेरे पास एप्पल और ग्रेप्स पड़ा है, मैं वो रखना चाहूंगा। तो आपने यहां पे क्या किया, टू रख दिया। अब इस केसेस के अंदर आपने रिपीटेशन अलाउ नहीं किया, ये केसेस आपका रिपीटेशन नॉट अलाउ केसेस होता है। रिपीटेशन नॉट अलाउ केसेस का मतलब क्या हुआ कि आपने बनाना को एक बार यहां रख दिया तो दूसरी बार बनाना को लिया ही नहीं, राइट, दूसरी बार बनाना को लिया ही नहीं, तो यहां पे आपका क्या हो गया, रिपीटेशन नॉट अलाउ हुआ। अब रिपीटेशन अलाउ का मतलब क्या होता है, जरा इसको और अच्छे ढंग से समझें यहां पर। तो मेरे पास ये तीन वापस दो बकेट है, इन दो बकेट्स के अंदर मुझे यहां पर रखना है। तो पहले बकेट के अंदर मैंने बोला कि आप यहां पर तीन चीजों को रख सकते हैं, तो ये रखा आपने तीन चीजें।
दूसरे बकेट के अंदर भी मैंने आपको यही बोला कि आप यहाँ पर अब रिपीटेशन को अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने का मतलब क्या है, एक बार बनाना यहाँ रख दिया तो दूसरी बार भी बनाना यहाँ रख सकते हैं, इसे बोलते हैं रिपीटेशन अलाउ। और रिपीटेशन अलाउ कर दिया तो इसका मतलब यहाँ पर भी रखने के अब चांसेस कितने हो गए, थ्री हो चुके हैं। रिपीटेशन नॉट अलाउ का मतलब क्या हुआ, आप इसे नहीं हटा सकते, राइट, इसको नहीं रख सकते। जैसे मेरे पास तीन चेयर्स हैं और तीन चेयर्स के ऊपर मुझे तीन लोगों को बनाना है, बैठाना है और तीन डिफरेंट डिफरेंट जगह है। तो पहला जिन आएगा पहली चेयर के ऊपर बैठ जाएगा। अब पीछे कितने बच गए, दो जने बच गए कि हमें बैठाइए सर, तो मैंने कहा लीजिए आप इन दोनों में से कहीं पे भी बैठ जाइए, तो वो बैठ गए। तो वो कंडीशन होती है रिपीटेशन आपके पास नॉट अलाउ, मतलब आपके पास पहले बंदा आया और पहली जगह पे फिक्स हो गया आपके पास यहाँ पर, तो पीछे आपके पास दो जगह अरेंजमेंट करने के लिए हुई। फिर दूसरी बार दूसरा बंदा आया, बोले मैं यहाँ पे बैठूँगा और यहाँ पे बीच में आके बैठ गया, जस्ट लाइक एक मेरे इधर है एक मेरे इधर है, तो मैं बीच में आके बैठ गया, बोले कि यहाँ पे बैठ सकते हैं यहाँ पे बैठ सकते हैं। तो ये वाला जो केसेस होता है वो रिपीटेशन नॉट अलाउ का होता है कि एक बार जो बंदा बैठ गया वो बैठ गया, देन उसके बाद दो आपके पास जगह बची, उन दोनों में से आप कोई भी जगह पे यहाँ पर फिल कर सकते हैं। लेकिन रिपीटेशन अलाउ का मतलब क्या हुआ, एक बंदा यहाँ पे आके बैठ गया, फिर दूसरा बंदा वो बैठ गया, क्या यहाँ हम दो बैठे हैं, बैठ जाइए आप यहाँ पर। फिर दूसरी जगह पे दूसरा वाला जगह बंदा बैठ गया, बोले यहाँ पे भी मैं बैठ सकता हूँ, यहाँ पे भी मैं बैठ सकता हूँ, तीनों की तीनों सीट्स उसने रोक रखी है। जैसे होता है ना काफी बार बसेस के अंदर जाते हैं, ट्रेन के अंदर जाते हैं, उसके पास कोई बंदा ही नहीं होता है, मतलब ट्रेन के अंदर जाते हैं, ट्रेन के अंदर देखते हैं ना काफी लोग ऐसे होते हैं कि जो सीटों को रोक के बैठ जाते हैं, ऐसे रोक के बैठ गए यहाँ पर परमानेंटली कि बस मुझे ये जगह चाहिए। अब हम पूछते हैं कि भाई साहब यहाँ कोई आएगा क्या, बोलेगा नहीं आएगा। ठीक है, आपको लगता है नहीं आएगा, लेकिन एक्चुअल में वो क्या कहता है, यस आएगा आएगा, यहाँ पर अभी वेट कीजिए, यहाँ पर कोई आ रहा है। ठीक है, ट्रेन चलती है, ट्रेन चलती रहती है, लेकिन वो बंदा वहाँ पर आता ही नहीं है, राइट। लेकिन वो क्या कर रहा है, तीनों चीजों को घेर के बैठा है। तो वही चीज आप एक कंडीशन मान लीजिए, रिपीटेशन अलाउ का मतलब क्या है, वो ट्रेन की सीट है जहाँ पे तीन लोग बैठने चाहिए थे अलग-अलग तरीके से, लेकिन वो एक बंदा आ गया जो बोल गया, बोला कि मैं तीनों जगह बैठ सकता हूँ, राइट, मैं तीनों जगह बैठ सकता हूं, तो वो आपके पास क्या होता है, रिपीटेशन अलाउ होता है। जैसे इस जगह पे मैंने यहाँ पर बनाना एक बार रख दिया, उसके बाद यहाँ पर मुझे दो चीजें ही रखनी थी, लेकिन मैंने बोला रिपीटेशन आप अलाउ कर दीजिए, तो आप बनाना को भी वापस यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अब जब हम यहाँ पे इनके कॉम्बिनेशन देखें कि मैंने तीन जगह तीन बार यहाँ रखा, तीन बार यहाँ रखा, दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो आपके पास क्या आएगा, थ्री इंटू थ्री और थ्री इंटू थ्री कितना होता है, नाइन होता है। और आप इस फॉर्मूले से भी लगा सकते हैं जब आपके पास चीजें रिपीटेशन अलाउ होते हैं। कुछ इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं। आई थिंक ओवरऑल आपको समझ में आ चुका होगा। ट्रेन वाला एग्जांपल थोड़ा अच्छा था क्योंकि आप उसे वहाँ पर बैठे देखते हैं, रियल लाइफ में आप एक्सपीरियंस करते हैं, राइट। तो आई थिंक क्लियर समझ में आया होगा यहाँ पर कि जब आपके पास रिपीटेशन अलाउ होता है तो उस केसेस के अंदर आप क्या कर सकते हैं, n to the power r का यूज कर सकते हैं, राइट। चले अब आगे यहाँ पर, तो देखिए अगली जो इसकी थ्योरम्स है उसका अगली थ्योरम को बोलते हैं। तो देखिए लिखा है permutation when the all objects are not discrete ऑब्जेक्ट। अब ये क्या चीज आई है यहाँ पर, ये देखिए डिस्कनेक्ट ऑब्जेक्ट्स आपके पास लिखा है, not disconnect object. Disconnect object, not disconnect object मतलब क्या होता है? मतलब आपके पास कुछ इस तरह से मान लीजिए, जो मैंने आपको पहले भी एक एग्जांपल समझाया था कि आपके पास क्या है, पेन है, ये पेन है। मैं बोलता हूं आप मार्केट में जाइए, इस जैसे जैसे आप क्या करें, पांच पेन और खरीद के लेके आ जाइए। तो पांच पेन मैं लेके आया, जस्ट वन आपके पास हो गया, टू एंड then three. Pen की फोटो मुझसे सही नहीं बन रही, थोड़ा देख लेना आप यहाँ पर, ठीक है। तो ये three four and then five आपके पास आ चुका है। ये पांच लेके आए। अब पांचों पेनों की जो क्वालिटी होती है वो सेम ही होती है, आपके पास मटेरियल सेम है, क्योंकि आप सेम खरीदने गए हैं, ऐसा थोड़ी ना अलग अलग खरीदने गए। तो ये आपके पास क्या है, नॉट डिस्कनेक्ट्स है। नॉट डिस्कनेक्ट्स मतलब अलग अलग नहीं है, राइट। इसकी जगह मैं बोलता हूं आप अपने पांच फ्रेंड को लेके आ जाइए, राइट। आप अपने पांच फ्रेंड को लाए। ये आपका पहला फ्रेंड, जस्ट ये कुछ इस तरह से, इसका नाम आर से शुरू होता है। ये आपका दूसरा फ्रेंड जिसका नाम, अच्छा दो पैर भी बनाने होते हैं, राइट, दो पैर आपके पास आर देन पी. अब नाम आपके आप जोड़ते जाइएगा, क्या क्या नाम है। मैंने आपके कितने फ्रेंड बनाए, पांच मंगवा लेते हैं, चलो पांच फ्रेंड को बुला लो। तो ये हो गया आपका सी, एंड इसके बाद ये आपके पास एक और फ्रेंड जिसका नाम के, एंड एक और आपका पास फ्रेंड जिसका नाम आपके पास हो गया टी, राइट। ये पांच फ्रेंड लिखा है। ये पांचों फ्रेंड आपके पास क्या होंगे, सेम होंगे क्या? क्या ये ट्विंस है क्या? ट्विंस नहीं है। जब ट्विंस नहीं है इसका मतलब क्या होगा, पांचों फ्रेंड आपके पास क्या होंगे, अलग अलग होंगे। तो ये देख सकते हैं। अब यहां पर बात समझा हमने, डिस्कनेक्ट क्या होता है और नॉट डिस्कनेक्ट क्या होता है वो देख लिया हमने यहाँ पर। अब ये परम्यूटेशन के अंदर क्या रोल करते हैं, मतलब क्या है इसका परम्यूटेशन का रोल, ठीक है। तो इसके परम्यूटेशन का रोल जरा समझते हैं यहाँ पर। जैसे कि मैं आपसे बोलूं कि ये आपके पास पांच दोस्त हैं, राइट, ये पांच दोस्त हैं। इन पांच दोस्तों को रिपीटेशन अभी अभी हम भूल जाते हैं कि रिपीटेशन नहीं करवाना है, राइट। रिपीटेशन अपने दिमाग से निकाल दीजिए अभी फिलहाल यहाँ पर, रिपीटेशन नॉट अलाउ वाला चलते हैं यहाँ पर। रिपीटेशन नॉट अलाउ लेके हुए चलते हुए चलते हैं। तो मैंने आपसे बोला यहाँ पर ये आपके पास पांच दोस्त हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं। आप एक काम कीजिए, बहुत अच्छे ढंग से आप क्या कीजिए, ये पांच आपके पास जगह है, जस्ट तीन हो गई, चार हो गई, पांच हो गई। इन पांच जगह पे आप क्या करें, इनको अरेंजमेंट कर दें, मतलब रख दें, तो बैठा दें, मतलब जो भी करना है कर दीजिए आप यहाँ पर। तो आपने बोला ठीक है, पांच दोस्त हैं, अच्छे दोस्त हैं, पांचों को बैठा देते हैं। तो मैंने बोला कि पहला जो दोस्त है वो यहाँ पे बैठ सकता है, तो यहाँ पे इस पे जगह पे बैठने के पांच तरीके, पांच जना है, पांचों में से बोला कि कौन कौन बैठ सकता है, तो पांचों ने बोला हम हम बैठ सकते हैं, तो पांच जने बैठ, मतलब पांच तरीके हो गए यहाँ पर रखने के। देन दूसरा आप क्या बचा यहाँ पर, एक जना जाके बैठ गया। जस्ट लाइक मैं बोलता हूँ यहाँ पर कि आपके पास ये जो सी है, आ, सी नाम से कोई बंदा है, वो चला गया यहाँ से और वो वहां पे बैठ गया। देन अब आपके पास कितने दोस्त बचे, फोर दोस्त बचे। तो मैंने आपसे बोला यहाँ पर कि अब क्या करें, इस जगह पे कितने जिन्हें बैठाएंगे आप यहाँ पर, तो बोला आपने फोर बैठा देंगे।
अगले पे बोला मैंने यहाँ पर तो बोला थ्री बैठा देंगे, फिर आपने बोला टू बैठा देंगे, इसको बोला तो वन बैठा देंगे, आपने बोला मैं ये इस तरीके से बैठा सकता हूं, राइट, ये आपके पास तरीके हो गए बैठाने के। लेकिन ये कब तरीका काम आया, जब आपके पास सारी चीजें अलग अलग है, राइट। अब मैंने बोला ये पेन है आपके पास, मैंने बोला इन पेन को इन पांच जगहों पे रख दीजिए, तब आप बोलेंगे सर बिल्कुल रख देंगे, रख दिया। बोला ये पांच चीजें हैं, इन पांचों में से रख के यहाँ पे रख दिया, रख दिया, बिल्कुल। चलिए आपने बोला सर ठीक है, इन चीजों पे रख दिया मैंने पांच, ये रख दिया मैंने पांच रख दिया। अब उसके बाद आगे आगे बोलेंगे सर, आगे सर क्या करें, कैसे करें सर, मैंने तो पहचाने नहीं कि कौन सी चीज क्या है, कौन सी चीज क्या है, ये आपके दिमाग में क्वेश्चन जरूर आना चाहिए। जैसे ये जो पेन है, इस जैसे से पांच एक जैसे पेन ला के रखें, और मैं एक बहुत सारी जगह, मतलब मैं दस पेन लाता हूं और रख देता हूं। मैंने बोला पेन उठा के लाओ आप यहाँ पर, आप एक पेन उठा के लाए, मैंने बोला कौन सा नंबर पेन उठा के लाए आप ये बताइए, तो आप बोलेंगे सर सभी पेन तो एक जैसे हैं, मैं किसको उठा के लाया कैसे पता चलेगा? नहीं पता चलता है भाई। और जब नहीं पता चलता है तो उनका अरेंजमेंट आप कैसे कर सकते हैं, राइट, उनका अरेंजमेंट आप कैसे कर सकते हैं। तो फिलहाल आप एक काम करते हैं, इस केसेस में आप एक काम करेंगे, राइट, क्या काम करेंगे यहाँ पर, मैंने आपसे बोला यहाँ पे कि आप एक काम करिए, ये जो पांच पेन लेके आए, इन पांच पेन में से आप क्या करें, यहाँ पर वापस चलते हैं, वापस दुकानदार के पास गए, बोले यार पांच आपने सेम पेन दे दिए, अब एक काम कीजिए थ्री पेन मुझे एक जैसे दे दीजिए और दो पेन मुझे एक जैसे दे दीजिए। यहाँ पर जैसे ये एक जैसा दे दीजिए और इसको भी एक अलग कलर ले लेते हैं, जैसे लाइक एक रेड कलर ले लिया, एक ब्लू ले लिया, एक ब्लैक कलर का पेन ले लिया। ऐसे पांच आप अलग अलग पेन लेके आ गए। तीन एक जैसे लाए, दो एक जैसे लेके आ, दो अलग अलग तरीके लाए। अब मैं बोलता हूं अब आप कैसे जमाएंगे, बोलेंगे बिल्कुल सर जमा सकते हैं, बहुत आसान है, अब तो बहुत मजेदार चीज हो गई है। और वो कैसे हुई जरा यहाँ पे बात करें तो पहली चीज यहाँ पर लाते हैं, इसको ऐसे रख देते हैं यहाँ पर, ठीक है, ये पांच जगह पे। बोला पहले जगह पे पहला रेड दे सकते हैं, बिल्कुल रेड दे सकते हैं। तो यहाँ पर अब कितने जगह पे बची आपके पास, यहाँ पर पांच पेन वैसे के वैसे, पांच पेन में से यहाँ पर इन पांच में से पांच को रख सकते हैं, पांच में से पांच को रख सकते हैं। लेकिन जस्ट आपने इसको रख दिया तो पीछे अब आपके पास कितने बचे यहाँ पर, एक दो तीन चार, चार पेन बचे। लेकिन इन चार पेन में से आप कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, जैसे पहले पेन को यहाँ पर रेड कलर डाल देता हूं, रेड कलर का पेन डाल दिया, तो इन तीन में से कैसे डिफरेंशिएट करेंगे। तो फिलहाल अब जो पीछे जगह बची है उसमें से रखने के लिए आपके पास केवल चार जगह पे ही है। तो इन चार जगह में से मान लीजिए आपने यहाँ पे ब्लू को रख दिया, क्या रख दिया, ब्लू को रख दिया। अब मैं बोलता हूं, चलो यहां पे बोलता हूं इसको कि इनको अरेंजमेंट कीजिए यहां पर। बोलेंगे सर कैसे अरेंजमेंट करेंगे, चारों तीनों तो सेम है, तीनों तो सेम है, अब तीनों को अरेंजमेंट कैसे किया जा सकता है, राइट। इनको तो उठा के बस यहाँ पे बस रख सकते हैं, क्योंकि इनमें से मुझे ये नहीं पता कि पेन कौन सा है, मतलब ये पेन नंबर वन है, पेन नंबर टू है, पेन नंबर थ्री कौन सा, I don't know. जब नहीं पता है तो आप उनका अरेंजमेंट भी नहीं कर सकते। तो पीछे अब इनको रखने का तरीका क्या हो गया, यहां पर एक तरीका हो गया।
एक ही तरीका इसको उठा के रखने का, ठीक है। तो जब आपके पास डिस्कनेक्ट चलते हैं, डिस्कनेक्ट मतलब आपके पास अलग-अलग चलते हैं, तो उनको रखने का तरीका आपके पास, या फिर बोलूं आपके अरेंजमेंट करने का तरीका आपके पास कुछ इस तरह से होता है। और जब आपके पास नॉन डिस्कनेक्ट चलते हैं तब आपके पास यहाँ पे उनको रखने का तरीका ये होता है। इसको और अच्छे ढंग से समझते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, राइट। जैसे मैं एक स्पेलिंग ले लेता हूं यहाँ पर, वो स्पेलिंग आपके बुक में भी है, रूट स्पेलिंग, इसको और अच्छे ढंग से समझ पाएंगे। जैसे ये रूट स्पेलिंग है, राइट। अब मैंने बोला इन रूट स्पेलिंग को लीजिए, पहला मैंने आपको यहाँ पे बोला, क्या बोला हूं यहाँ पर, आ, मैं बोलता रहता हूँ बहुत ज्यादा, ठीक है, आपको बस सुनना है और फिर समझना है, क्या समझना है वो आपको डिसाइड करना है, राइट। चलिए कोई बात नहीं। आ, जैसे मैंने बोला आप यहाँ पर रूट को है ना, ये जो ओ है इसको ओ वन दे दीजिए, इसको ओ टू दे दीजिए और इसको टी ले लीजिए, कर सकते हैं। आ, रूट मैंने नाम लिया है, रूट से आपको बहुत अच्छे ढंग से क्लियर हो जाएगा कि हम क्या कर रहे हैं, रूट ऐसे ले रहे हैं और इस रूट को मैंने यहाँ पे रख दिया, R O O T root, right. अब मैंने बोला आप अरेंजमेंट कीजिए, इन चार वर्ड का अरेंजमेंट कीजिए, बिल्कुल बहुत आसान है। आपने क्या किया, आपने इनको अरेंजमेंट करना है, बिल्कुल कर लेंगे। इन चार जगह पे, इन चार जगह पे किया आपने अरेंजमेंट, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, पहले जगह पे आपके पास कितने तरीके हो गए, इन चार को रखने के चार, फिर उसके बाद तीन, फिर उसके बाद दो, उसके बाद आपके पास क्या हो गया एक। अच्छा एक एक्स्ट्रा हो गया क्या, चलो हटा दो इसको यहाँ पर। तो कुछ इस तरह से आपके पास हो गया, राइट। ये आपके पास रखने के तरीके हो गए। सर अरेंजमेंट करके बताइए कितने हो गए, तीस, थर्टी सिक्स अरेंजमेंट होंगे इसमें, ठीक है। तो ये थर्टी सिक्स अरेंजमेंट आपको करने, ठीक है, ट्राई कीजिएगा कैसे होते हैं, ठीक है। आ, नहीं तो आप बुक्स के अंदर भी देख सकते हैं NCERT की, इसको चेक करते हैं, ये आसान है, ठीक है। कैसे रखेंगे आप यहाँ पर, पहले मैंने बोला कि ये दोनों तो ओ सेम है, ये दोनों तो ओ सेम है, तो एक तो तरीका है यहाँ पर कि मैं यहाँ पर डबल ओ और आर टी बना दूं यहाँ पर, ठीक है। दूसरा क्या है, डबल ओ यहाँ पे बनाया, देन आपके पास क्या किया मैंने यहाँ पर टी रखा और क्या रखा यहाँ पर आर कर दिया, ये तो कर सकते हैं, राइट। देन इसके बाद अब बात करते हैं अगले के ऊपर। अगले के ऊपर क्या किया मैंने यहाँ पर, ये जो रूट लिखा है सेम सही लिखा है, बहुत अच्छा लिखा है यहाँ पर, बहुत सही लिखा है रूट, तो रूट को रूट ही रहने देते हैं, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, टी ओ ओ आर बना दिया, टोर बना दिया, राइट। क्या बनाया यहाँ पर, ये जो भी लिखा है मैंने वो बना दिया, राइट। अब क्या करें यहाँ पर, इन दोनों को बीच में लाते हैं और इन दोनों को बाहर निकाल देते हैं। इन दोनों को बाहर निकाला मैंने यहाँ पर और यहाँ पे टी आर कर दिया, यहाँ पर मैंने क्या किया, टी आर कर दिया है। देन नेक्स्ट अब क्या करेंगे यहाँ पर, नेक्स्ट अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ओ लिखा, आर और टी कर दिया यहाँ पर और इसको ओ कर दिया, ये कॉम्बिनेशन बनाया हमने। और कोई कॉम्बिनेशन बाकी रह गया क्या? बिल्कुल यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन और बाकी रह गया है आपके पास यहाँ पर, वो है आपके पास, जैसे मैंने आर लिया, ओ लिया, टी लिया और ओ ले लिया, ये ले लिया। देन उसके बाद देखिए और लेते हैं कॉम्बिनेशन को, तो टी लिया, ओ लिया, आर लिया, ओ लिया, ये भी कर सकते हैं, राइट। अब इसके जैसे जैसे दो और कॉम्बिनेशन उस तरफ, तो इनको आप देख लेना, यहाँ पे दो और कॉम्बिनेशन बनेंगे जो कि क्या होंगे, आपके पास ओ फ्रंट में आ जाएगा, दोनों दो पीछे चला जाएगा, राइट। और इनके ऊपर दो और कॉम्बिनेशन बनने वाले हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपके पास यही कॉम्बिनेशन बनने वाला है। अब इन ओवरऑल कॉम्बिनेशन के बाद में और कोई कॉम्बिनेशन बना आपके पास, देखिए दो ओ बीच में है, दो ओ फ्रंट में, दो ओ लास्ट में, तो वो दो यहां पर मैंने काउंट किए, फिर दो ओ बीच में, दो ओ बीच में, और इन दोनों का चेंजेस किया, राइट। दो ओ पीछे, दो ओ पीछे, इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन ले लिया। और कुछ बचा, हाँ एक रो यहां पर, एक रो इसके जस्ट इस, राइट, वो दो कॉम्बिनेशन ले लिया, ये बनेंगे। इसके अलावा और कोई चांसेस नहीं है अब हमारे पास, नहीं है। काउंटिंग करें, काउंटिंग करते हैं, कितना लिखा है यहां पर बात कीजिए, दो इसके और दो इसके, मतलब टू और टू कितना हो गया यहाँ पर, तो ओवरऑल ये हमें देगा फोर कॉम्बिनेशन। अब देखिए इनकी काउंटिंग करते हैं, ये आपके पास फोर कॉम्बिनेशन और दे दिए, और इसकी कॉम्बिनेशन की काउंटिंग करें तो फोर आपके पास और दे दिए। अब देखिए ओवरऑल काउंट करते हैं कितने हुए, देखिए फोर ये दे रहा है, फोर आपके पास ये है और फोर आपके पास यहां पर मिलेंगे, तो फोर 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 कितने हो गए, ट्वेल्व कॉम्बिनेशन हो गए। ओके, अब जरा यहां पर जरा इनके ऊपर फरमाते हैं ये कितने दे रहे हैं यहाँ पर, तो देखिए फोर थ्री जा कितना हुए, ट्वेल्व हो गए। देन तो ट्वेल्व इंटू टू कितना हो गया यहाँ पर, तो ये हो गया ट्वेंटी फोर। तो देखिए हमने यहाँ पे क्या देखा कि जब हमारे पास अलग-अलग चीजें होती है, जब हमारे पास अलग-अलग चीजें होती है तब हमारे पास कॉम्बिनेशन कितने आते हैं, ट्वेंटी फोर आते हैं, और जब हमारे पास सेम चीजें होती है तब कॉम्बिनेशन कितने आते हैं, ट्वेल्व आते हैं, राइट। ये इस तरह से आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, अरेंजमेंट बना सकते हैं। फिलहाल देखिए हमने इतना समझा है यहाँ पर, तो इसको एक डेफिनेशन के तौर पे बता सकता हूँ यहाँ पर, मतलब एक तरीका बता सकता हूँ जिससे आप यहाँ पर मतलब डिफरेंट डिफरेंट और सेम चीजों के बीच में अलग अलग चीजें को पता कर सकते हैं। जैसे देखिए यदि आपके पास डिस्कनेक्ट चीजें आ चुकी है, क्या आ चुकी है आपके पास यहाँ पर डिस्कनेक्ट चीजें आ चुकी है, और फिर उसमें से आपको चीजों को अरेंजमेंट करना, मतलब चूज करके आपको निकालना है, तो फिर आप क्या करेंगे वहां पर आप सिंपल सा फैक्टोरियल एन लगा दीजिए। ये तो फैक्टोरियल एन लगा सकते हैं, इसको भी हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, फैक्टोरियल एन आप लगा सकते हैं, राइट। लेकिन जब आपके पास नॉट डिस्कनेक्ट्स आपके पास चीजें आ चुकी है, क्या ये यहाँ पर नॉट डिस्कनेक्ट चीजें आई है, तो नॉट डिस्कनेक्ट चीजें कितनी आई है वो मुझे बताइए। तो मैंने बोला यहां पर आपके पास आर नॉट डिस्कनेक्ट चीजें आई है, तो उस समय आपके पास क्या होगा, आपके पास होगा factorial n divided by factorial n divide by factorial r कर दीजिए, factorial n divide by factorial r, right, ये आप लगा सकते हैं। जैसे देखिए इसके अंदर मैं बात करूं, ये चार चीजें हैं, चार चीजों का अरेंजमेंट करने का तरीका क्या था, फैक्टोरियल एन था, फैक्टोरियल एन को मतलब फैक्टोरियल फोर था, और फैक्टोरियल फोर को हम यहाँ पर लिखते हैं four into three into two into one लिखते हैं, राइट। ओके, अब मैंने बोला कि ये चार चीजों में से दो चीजें सेम हैं, दो चीजें सेम मतलब फैक्टोरियल टू आपके पास यहाँ पर सेम है, तो डिवाइड कर दीजिए। इससे डिवाइड क्या करेंगे, फैक्टोरियल टू का, तो फैक्टोरियल टू का क्या लिखेंगे, टू इंटू वन, फैक्टोरियल टू को क्या लिखेंगे, टू इंटू वन लिखेंगे। तो देखिए टू इंटू वन से two into one cancel out हो गया, फोर थ्री आपके पास कितना होगा यहाँ पर ट्वेल्व हो गया, और ट्वेल्व ही आपका रिजल्ट आ रहा है। क्लियर? तो ये आपके पास कहानी रहती है अलग अलग चीजों की और सेम चीजों की। I think I hope so समझ में आ चुका होगा यहाँ पर, राइट। अब देखिए इसके रिलेटेड एक थ्योरम्स है, उस थ्योरम को पढ़ते हैं यहाँ पर। थ्योरम्स आपको क्या बोलती है कि लिखा है the number of the permutation of an object, an object मतलब आपके पास एन डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट है, उनका आपको क्या करना है, अरेंजमेंट करना है। यहाँ पर परम्यूटेशन मतलब अरेंजमेंट करना है आपको यहाँ पर, परम्यूटेशन मतलब अरेंजमेंट करना है एन ऑब्जेक्ट का, where P objects are the same kinds and rest are all different. मतलब एन चीजों में से पी चीजें आपके पास क्या है, सेम है, तो आप उसे factorial n upon factorial P से डिनोट कर सकते हैं, राइट। जो चीजें मैं आपको अभी अभी बता के आया हूं, ये देखिए यहां पर ये थ्योरम हमने यहां पर देखी थी, यस, ये हमने प्रैक्टिकली देख ली कि हाँ इस तरह से होता है, और ये यहां पर इस थ्योरम के अंदर बताया गया है, राइट। तो ओवरऑल आपको समझ में आ चुका होगा कि जब हमारे पास चीजें सेम चलती है तब उस समय हम यहाँ पे कॉम्बिनेशन कैसे बनाते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पर। अब देखिए आगे बढ़ते हैं इसके ऊपर, और इसके ऊपर एक मजेदार चीज और थ्योरम पढ़ते हैं। देखिए क्या मजेदार थ्योरम है यहाँ पर, बोला है the number of the permutation of an object, इस बार एन ऑब्जेक्ट बोला है यहाँ पर, एन ऑब्जेक्ट में से where P objects are the kinds of one kinds and P two are second kinds. मतलब देखिए मान करता हूं यहाँ पर कि ये आपके पास एक बैग है, इसके अंदर आपके पास एन अलग अलग आपके पास क्या है, बॉल्स पड़ी है, एन अलग अलग बॉल्स पड़ी है, राइट। एन अलग अलग बॉल्स का मतलब आप इस तरह से मान सकते हैं यहाँ पर कि जैसे काउंट कर लेते हैं ट्वेंटी बॉल्स है यहाँ पर, ट्वेंटी बॉल्स है आपके पास यहाँ पर, ओके। अब इसमें से मैं बोलता हूं आपके पास यहाँ पर, इस कहानी को पढ़ते हुए चलेंगे यहाँ पर, where P one objects are the one kind, मतलब पी वन आपके पास क्या है, एक जैसे हैं। तो मैंने बोला कि कौन कौन से कलर हैं, तो कलर को डिफाइन कर देते हैं, रेड, ग्रीन और ब्लू, ये कलर है। तो अब मैंने बोला कि रेड की आपके पास कितनी बॉल्स है, रेड की मेरे पास यहाँ पर टेन बॉल है, राइट। देन उसके बाद में मैंने बोला कि P2 are the second kind, P2 आपका सेकंड काइंड है, मतलब दूसरी चीज है। जैसे कि मैंने बोला ग्रीन कलर की आपके पास कितनी है, फाइव बॉल्स है। उसी तरह से PK are the K kinds of the rest, मतलब पी के आपके पास क्या है, नेक्स्ट है। जैसे मैंने बोला ब्लू आपके पास है, वो आपके पास कितनी है, फाइव है, राइट। अब इनमें से मुझे क्या करना है, एन अरेंजमेंट करना है, मतलब अरेंजमेंट करना मतलब अलग अलग जगह पे रखना है मुझे यहाँ पर। तो मैं कितने तरीके से अरेंजमेंट बना सकता हूं, मैंने क्या किया यहाँ पर, कितने तरीके से इसको अरेंजमेंट करा जा सकता है, तो उसको देखने के लिए हम क्या लगाएंगे कि 20 बॉल्स है, चलिए यहाँ पर 20 फैक्टोरियल कर देते हैं।
इसमें हम क्या करते हैं, जो चीजें रिपीटेशन हुई इससे डिवाइड करना होता है। तो लीजिए रिपीटेशन को डिवाइड कर लेते हैं, factorial ten divide by factorial five into factorial आपके पास कितना होगा, फाइव होगा। यही चीज आपके पास यहाँ लिखी हुई है, राइट। पहले भी हम यही कर रहे थे, जैसे मान लेते हैं आर एक है और फाइव आज ग्रीन अलग अलग बॉल्स है, तो आप क्या कर रहे थे, डिवाइड बाय टेन कर रहे थे। ऐसे आपके पास क्या हुई, अलग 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 बैग्स बने हुए हैं, आपके पास अलग अलग चीजें रखी हुई है, तो उनमें से आप इस तरह से निकाल सकते हैं। तो I think overall आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपके पास बहुत सारी वैल्यूज होती है और उनमें से आपको कुछ इस तरह से करना होता है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एग्जाम्पल है, इसको एग्जाम्पल को जरा सॉल्व करते हैं। क्या लिखा है, find the number of the permutation. Permutation मतलब आपके पास arrangement of the letter of the letter of the word. Word अब क्या है यहाँ पर, वर्ड आपके पास ये लिखा हुआ है। अब ये क्या लिखा है, इलाहाबाद, ठीक है, इलाहाबाद लिखा है। आपको क्या करना है, इनके Combinations बनाने हैं कि इनको किस तरह से यहाँ पर अरेंजमेंट किया जा सकता है। चलिए देखते हैं, यहाँ पर काउंट करते हैं। पहले इसको इलाहाबाद को मैं सेंटर में लाता हूँ। मेरा काम क्या है, इसको पहले सेंटर में लाना है। ए, फिर उसके बाद आपका डबल एल है, फिर ए है, फिर एच है, फिर ए है, फिर बी है, फिर ए है और डी है। इस तरह से लिखा है इलाहाबाद, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल से आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। मैंने बोला आपसे यहाँ पर कि इनका अरेंजमेंट करना है। अरेंजमेंट करने से पहले आप काउंट कीजिए कौन कितने वर्ड है। तो सबसे पहले मुझे ए दिख गया यहाँ पर, ए की काउंटिंग करें वन टू थ्री और फोर। कितने हैं आपके पास ए यहाँ पर, वन टू थ्री फोर। तो मैंने बोला ए आपके पास फोर है, राइट। उसके बाद में अब मैं यहाँ पे बात करूंगा, अगला आपके पास क्या है, एल है। एल की काउंटिंग करते हैं वन एंड टू। एल की काउंटिंग कितनी है आपके पास, टू है। चलिए एल आपके पास आ गया, then आपके पास आ गया अब एच। एच कितना है यहाँ पर, एच आपके पास एक है, तो एच की काउंटिंग आपके पास एक हो गई। Then उसके बाद अब आपके पास कितना बचा यहाँ पर, बी बच गया। बी की काउंटिंग करें तो बी की काउंटिंग भी आपके पास कितनी है, एक है, ठीक है। एच आ गया, बी आ गया, अब बचा डी, लास्ट डी, तो डी की काउंटिंग भी कितनी है आपके पास यहाँ पर, एक है। तो मैंने इनकी काउंटिंग लिख दी। अब मुझे क्या करना है, अरेंजमेंट करना है, मतलब जमाना है, तो कैसे कैसे अरेंजमेंट कर सकते हैं। तो मैंने बोला टोटल नंबर ऑफ काउंटिंग कीजिए कितनी है। तो देखिए फोर हो गया, then आपके पास five six six seven eight और नाइन। टोटल नंबर ऑफ कितने हैं, नाइन है। काउंट करते हैं one two three then four five six then nine आपके पास है यहाँ पर। तो आप क्या बोलेंगे, फैक्टोरियल नाइन तो हमारे पास है। क्या है हमारे पास, फैक्टोरियल नाइन तरीके से मैं इसको अरेंजमेंट कर सकता हूँ। लेकिन इसमें अब एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है, आपके पास ए ए सेम है, एल एल सेम है, ठीक है, तो इनको भी तो चेंज करना पड़ेगा ना। तो इनको चेंज कर दीजिए आप यहाँ पर, factorial four divided by factorial two. फिर आपने बोला फैक्टोरियल वन से भी डिवाइड करूं, बिल्कुल कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि फैक्टोरियल वन का मतलब क्या होता है, वन ही तो होता है। फैक्टोरियल जीरो का मतलब भी वन होता है, फैक्टोरियल वन का मतलब भी वन होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये आपके पास हुआ। अब रिजल्ट, रिजल्ट आप निकाल सकते हैं बहुत आसानी से, नाइन इंटू एट इंटू क्या लिखेंगे यहाँ पर, आप सेवन लिख दीजिए, फिर आपके पास यहाँ पर सिक्स आएगा, फिर आपके पास फाइव आएगा, और फोर तो मैं नहीं लिखूंगा। क्यों नहीं लिखूंगा, फैक्टोरियल फोर पीछे आएगा, फैक्टोरियल फोर से नीचे वाला फोर कट गया है भाई, तो ये फैक्टोरियल फोर तो उड़ा दो यहाँ पर। फिर फैक्टोरियल टू का मतलब क्या हो गया, केवल टू हो गया, राइट। अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका रिजल्ट आ जाएगा। उतने टाइप से आप इनको अरेंजमेंट कर सकते हैं। अरेंजमेंट करने का मतलब क्या है, इनमें से आप स्पेलिंग बना सकते हैं, राइट। तो ओवरऑल आज हमने क्या देखा यहाँ पर कि आप अरेंजमेंट कैसे कर सकते हैं, परम्यूटेशन क्या होता है, nPr का मतलब क्या है, ये सारी चीजें देखिए। अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करेंगे Maths के अंदर उतनी ज्यादा Maths आपकी क्या होगी, स्ट्रांग होने वाली है, क्लियर। और इसी तरह से आपको यहाँ पे बने रहना है, हमारे चैनल को Subscribe करना है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के अंदर Share कर सकते हैं, क्लियर। और फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के अंदर, जहां पे हम कॉम्बिनेशन के बारे में पढ़ेंगे, कॉम्बिनेशन क्या होता है, व्हाट इज अ कॉम्बिनेशन। अभी तक हमने क्या देखा, अरेंजमेंट देखा। अब हम उन चीजों को चूज करके कितने तरीके से चूज कर सकते हैं, मतलब उनमें से कितनी चीजें निकाल सकते हैं, राइट, वो सारी चीजें देखेंगे, क्लियर। तो इसी तरह से आप हमारे साथ बने रहिए। Till then, good bye.